कभी घर पाने के लिए हवन किया तो कभी बजाई भैंस के आगे बीन नौकरी छोड़कर चाए बेचने का काम भी शुरू कर दिया मगर फिर भी नहीं बदले आमरपाली होम बायर्स के हालात आमरपाली दफ्तर के बाहर पिछले 14 दिनों से धरने पर बैठे लोगों का होसला अब भी नहीं तूटा है विरोध का नया तरीका निकालते हुए लोगों ने अब सुरीले अंदाज में आमरपाली का विरोध किया मेरे सामने वाली किड़की में एक चोर का साला रहता है अपसोस है कि वो साला कुछ उकडा उकडा रहता है मेरे सामने वाली किड़की में एक चोर का साला रहता है अपसोस है कि वो साला कुछ उकडा उकडा रहता है ले जाएंगे ले जाएंगे अनिल शर्मा को जेल में ले जाएंगे ले जाएंगे ले जाएंगे अनिल शर्मा को जेल में ले जाएंगे अपने पैसों की वापसी के लिए धरने पर बैठे लोगों से अब तक खुद अनिल शर्मा और नोईडा के विधायक पंकस सिंग मिलकर जा चुके हैं मगर लोग धरने से उठने का नाम नहीं ले रहे जब तक उने उनका पैसा वापस नहीं मिल जाता नहेरा से रिएल्टी मिर्या के लिए उतकर सोगस्ति